chandigarh mayor चुनाव में गड़बड़ियों के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। कोर्ट ने पुराने नतीजों को खारिज करते हुए आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार kuldeepkumar को विजयी घोषित कर दिया है। आपको बता दें, सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ने रिटर्निंग ऑफिसर द्वारा अमान्य घोषित किए गए आठ वोटों के मान्य करार देने का निर्देश दिया है। इन सभी वोटों के बैलेट पेपर पर रिटर्निंग ऑफिसर के क्रॉस जो लगाए थे उसको खारिज कर दिया है। आपको बता दें, मामले की सुनवाई करते हुए cgi ने कहा कि आठ वोट याचिकाकर्ता उम्मीदवार kuldeepkumar के पक्ष में थे। रिटर्निंग ऑफिसर ने अपने अधिकार से बाहर जाकर काम किया। कल सोमवार को सवाल पूछने पर हमने anilmasih को गंभीर नतीजा भुगतने की चेतावनी भी दी। रिटर्निंग ऑफिसर ने आठ बैलेट पेपर पर अपना मार्क लगाया। ऑफिसर ने अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर काम किया। आपको बताएं, रिटर्निंग ऑफिसर ने अपराध किया है, इसके लिए उनके खिलाफ समुचित कार्रवाई हो। दरअसल cgi के बेंच ने सामने सोमवार को रिटर्निंग ऑफिसर ने कबूल किया था कि उन्होंने ही बैलेट पेपर क-, पर क्रॉस लगाया था। रिटर्निंग ऑफिसर ने पूछताछ जब उनसे किया गया तो उसके बाद चुनाव से संबंधित सारे ओरिजिनल वीडियो रिकॉर्डिंग और दस्तावेज मंगाए थे जो कोर्ट रूम पहुंचे। रिटर्निंग ऑफिसर का वीडियो और बैलेट पेपर भी कोर्ट रूम में जमा कर दिया गया है। वहीं चीफ जस्टिस डीवाई chandrachud ने जस्टिस जेबी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ ने इस मामले की सुनवाई की। आपको बताएं, आम आदमी पार्टी के पार्षद kuldeepkumar ने मेयर और डिप्टी मेयर के चुनाव में आठ वोट अवैध करार दिए जाने के, अ, उस पे पीठासीन अधिकारी यानी रिटर्निंग ऑफिसर के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद kuldeepkumar ने कहा कि मैं कोर्ट का धन्यवाद देना चाहता हूं। सच को तो कुछ समय के लिए परेशान किया जा सकता है, लेकिन सच को कुचला या दबाया नहीं जा सकता। सच की जीत होती है। वहीं चंडीगढ़ में सबसे पहले मेरे द्वारा रुके हुए विकास कार्यों को किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने लोकतंत्र की हत्या नहीं होने दी। आने वाले समय में चंडीगढ़ से हमारा सांसद भी जीत कर आएगा। वहीं आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि kuldeepkumar एक गरीब घर का लड़का है। इंडिया गठबंधन की ओर से चंडीगढ़ के मेयर चुनाव पर बहुत बहुत बधाई। ये केवल भारतीय जनतंत्र और माननीय सुप्रीम कोर्ट की वजह से संभव हुआ है। हमें किसी भी हालत में अपने जनतंत्र और स्वायत्त संस्थाओं की निष्पक्षता पर बचाकर रखना चाहिए और उन पर सवाल नहीं उठाना चाहिए। आपको बताएं, सोमवार को सुनवाई में मेयर चुनाव प्रक्रिया में चीफ जस्टिस डीवाई chandrachud ने प्रशासन और रिटर्निंग ऑफिसर anilmasih को फटकार लगाते हुए कहा था कि ये लोकतंत्र का मजाक है। इस चुनाव में रिटर्निंग ऑफिसर की हरकत के वीडियो को देखकर साफ पता चलता है कि ये लोकतंत्र की हत्या हुई है। ये रिटर्निंग ऑफिसर क्या कर रहा है? हम नहीं चाहते कि देश में लोकतंत्र की हत्या, हत्या हो। हम चाहते हैं कि ऐसा हम नहीं होने देंगे। ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट आंखें बंद नहीं कर कर बैठा रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह टिप्पणी मेयर और डिप्टी मेयर चुनाव के दौरान मतदान और मतगणना के समय वीडियो को देख कर दी थी। अब ऐसे में जो भी आठ पेपर पर मार्क लगाए थे उनको सबको खारिज कर दिया गया है और kuldeepkumar की फिर से जीत हो गई।